नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार आपके साथ नहुआ पूर मिश्रा यहां वही केरराहूल जिनका पल्ला आजकल आज उगर रहा है वही केरराहूल जिन्हें शांदार बल्ले बाजी के लिए नियूजिलेड के खिलाफ हुई 5 T20 मैच की सिरीज का मैन आफ दा सिरीज भी चुना गया इसके बाद नियोजिलेंड के खलाफ पहले बंडे में भी उन्होंने बेमिसाल बल्लेबाजी की और सिर्फ 64 गेंदों पर नाबाद 88 रन बना दिये तो संजय मांजरेकर ने केर राहूल की उसी 88 रन की नाबाद पारी की तारीख दिये है इस पारी में राहूल ने उननचास्ते ओवर में जेमी नीशम की गेंद पर स्विच हिट के जरिये छक्का लगाया था इसी शॉट को देखकर मांजरेकर काफी ब्रभावित हुए और उन्होंने राहूल को मिस्टर 360 डिग्री बल्लेबाज बताया उनके मताबिक केर राहूल ही ऐसे बल्लेबाज हैं जो अलग-अलग तरह के शॉट्स खेलने के बाद भी क्लासिकल नजर आते हैं नियोजिलैंड के खलाफ हैमिल्टन वंडे में एक बार फिर से राहूल बदले हुए बैटिंग ओर्डर पर खेलने उतरे थे अक्सर वो ओपनिंग उतरते हैं लेकिन इस बंडे में उन्हें पांचमे नमबर पर बल्लेबाजी का मौका मिला लेकिन इसका उनकी बल्लेबाजी पर ज्यादा असर नहीं पड़ा पांचमे नमबर पर खेलने आए इस बल्लेबाज ने 64 केंदो पर नाबाज 88 रनों की शांदार पारी खेली और इस दवरान राहूल ने तीन चौकी और छे गगन चुम्बी छक्के लगाए उनका स्ट्राइक रेट 137.5 शूने का रहा उनकी पारी की बदौलती भारत निर्धारित पचास ओवरों में चार विकेट के नुफसान पर 347 रन बना पया राहूल ने न्यूजिलेंड के खिलाफ T20 सिरीज में भी शांदार बल्लेबाजी की थी बतौर सलामी बल्लेबाज उन्होंने पांच मैच में दो अर्ध शत्कों की बदौलत 224 रन बनाए थे इस दौरान बल्लेबाज ने एक बार 40 प्रस का स्कोर भी बनाया था पिश्टी दस पारियों की बात कर लें जिसमें वंडे और T20 दोनों की पारियां शामिल हैं उसमें पांच बार राहूल पचास का आंकड़ा पार कर चुके हैं और इसलिए उनकी तारीफ आज हर कोई कर रहा है हर प्रिकेट का दीवाना उनकी बात कर रहा है हर पूर्व क्रिकेटर उनकी तारीफ कर रहा है और माजुरेकर ने भी उन्हें 360 डिग्री बल्लेबास बता दिया है इससे पहले पूर्व भारती ओपनर गौतम गंभीर ने केर राहूल की बल्लेबासी करम से छिरचार को गरत बताया था उन्होंने अंग्रीजी अखबार के एक कॉलर में ये बात लिखी थी गंभीर ने कहा था कि मुझे नहीं लगता कि ये अच्छी सोच है कि उन्हें टॉप ओर्डर से हटाया जाए इसके बजाए टीम मेनेजमेंट राहूल और मैंक अगरवाल से पारी की शुरुवात करवा सकती है वैसे 360 डिग्री वाले बल्लेबास के अगर बात की जाए तो ये साउथ अफ्रीका के फूर्विखिनारी AB डिविलियर्स के लिए बहुत कहा जाता था क्योंकि वो भी मैतान पर हर कोने में शौट लगाने की शमता रखते थे उनके क्लास का हर कोई दीवाना था तो एक तरह से संजय मांजरेकर ने केर राहूल के तुलना AB डिविलियर्स से की है उन्हें 360 डिग्री बल्लेबास बताया है क्या वाकई संजय मांजरेकर के इस बयान से आप सह्मत है क्या वाकई केर राहूल एक 360 डिग्री बल्लेबास आप मानते है क्या AB डिविलियर्स की तरह राहूल भी मैदान के हर कोने में शौट लगाने की शमता रखते है आप इस बयान से कितना सह्मत है कॉमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें नमस्कार